Microsoft Excel में आज हम सिखेंगे week number और week day function के बारे में आप देख रहे हैं subject go मैं हूँ राजकुमार सिंग तो आई आज का topic शुरू करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ मैंने यहाँ पर date लिखा है तो सबसब पहले बात करेंगे यहाँ पर week number के बारे में देखें week number जो function वो Excel 2007 में काम करेगा पर week day जो function वो Excel 2007 में वर्क नहीं करता है उसके लिए आपको Excel 2013 या 21 या 22 नया वर्जिन जो अपडेट हुआ है वो यूज करना पड़ेगा तो पहले सिखेंगे week number function के बारे में यह क्या करता है इसके बारे में जानते हैं सबसे पहले देखें week number function का जैसा नाम है वैसा ही काम है week यानि कि कौन से week यह week का बताएगा जैसे मान लीजे एक से लेके साथ दिन होता है अब मैं यहाँ पर type कर देता हूँ पहले देखें यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ जैसे कि Sunday यहाँ पर मैंने Sunday type किया है और इसको मैं नीचे तक drag कर देता हूँ तो Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday अब यह Sunday को क्या मान के चलेगा यहाँ पर पहला दिन लेकिन जितने भी मन्थ शुरू होते हैं उसमें जरूरी नहीं कि वो Sunday से ही शुरू हो कोई मन्थ जो होता है वो Monday से शुरू हो जाता है यानि कि उसमें एक तारीक मंड़े को पढ़ जाता है किसी में Tuesday, किसी में Wednesday इस तरह से अलग-अलग हो जाता है लेकिन जो by default यहाँ पर तरीका होता है week number वो यह मानने कि चलता है कि महिने में जो दिन शुरू हो रहा है वो Sunday होगा और एक तारीक होगा लेकिन ऐसा होता नहीं है तो यहाँ पर check करेंगे देखे जैसे मैं यहाँ पर calculate कर रहा हूँ यहाँ यहाँ यह calculate कर रहा है Sunday मानने ठी सबसे पहले Sunday मानके चलते हैं, तो यहां पर यह calculate कैसे करेगा वो देखे, सबसे पहले आपको week number में यह बताता है, कि जो भी आपने तारिक लिखा है, उस तारिक में जो आपने date दिया है, वो date पहले week में आ रहा है, या second week में आ रहा है, या कोई और week में आ रहा है, जैसे मानक एक तारिक तो पहले विक में आएगा उसके बाद यह है नौ तारिक तो यह कौन से विक में आना चाहिए दूसरे में क्यूंकि देखें एक हफ्ते में किते दिन होते हैं साथ दिन तो एक से लेके साथ साथ यहां हो गया तो यह तो एक विक के अंदर कहलाएगा उसके बाद सा एक तारिक था ये एक तारिक संडे में नहीं था ये एक तारिक के दिन दिन कौन सा था वो यहाँ पर कंप्यूटर में जाएंगे और अपने कलेंडर में चेक करेंगे देखेंगे मैं चले जाता हूं यहाँ पर जन्वरी में जन्वरी 2022 और चेक करते एक तारिक को क्या था सट तो इस ने वोई चीज यहां पे चेक किया है कि एक तारिक को अगर साटडे हो गया तो पहला वीक तो आपको यही बना दिया कैसे इसको किया जाता है देखें यहां पर आपको सिंपले लिखना होती है equal week number and um देंगे आप tap button दबा के function आपने लिया serial number कह रहा है इसमें आपको date select कर देना है उसके बाद यहाँ पे bracket close करके और enter करना है और कुछ भी नहीं करना है तो यह निकल के आ गया पहला week है यह date जो है पहले week में पढ़ा ठीक है इसी तरह से नीचे ड्रेक करते हैं तो नीचे ड्रेक करने पर यह 3 आ गया यह second week की जगा third week में यह date पढ़ गया तो इस तरह से नीचे भी आप कर सकते हैं आप नीचे भी कर लेते हैं यहाँ पर equal week number tap button दबा के function लिया उसके बाद select करेंगे bracket close और enter तो यह देखें यहाँ पर आ गया यह पहले week में है यह date और बाकी चेक कर लेते हैं यह सभी date जो है second week में आ रहा है तो मैं उसे use कर लूँगा यहाँ पर by default कैसे calculate करता वो तो आपको पता चल गया कि Sunday को यह पहला हफता मान के चलेगा कि Sunday जो है शुरू हो रहा है तो यह पहला मतलब की दिन हो गया उसके बाद दूसरा Monday तीसरा Wednesday इस तरह से उसके बाद आप custom calculate करना है आपको तो custom में क्या कर करते हैं वस फर्क यह है कि यहाँ पर आप देंगे function week number और week number देने के बाद आपको क्या करना है serial number में तो date select कर देना है कोमा लगाने के बाद यहाँ पर आपको बताना है इसको Sunday या Monday कौन सा दिन से आप शुरू करना चाते हैं अपना week यानि कि आप यहाँ पर custom बता रहे है तो मैं यहाँ पर check कर लेता हूं देखे Saturday यहाँ पर 16 नंबर में तो इसपर double click कर दीजें यहाँ पर आके ठीक है double click करके यहाँ ले सकते है या 16 नंबर टाइप कर दीजें यहाँ तो मैं double click करूंगा यह देखे 16 नंबर आ गया उसके ब्रेक्ट खलोज करके enter करेंगे और इस कुम से हपते के अंदर आया यह डिट और यह डिट अया पहले हपते के अंदर तो इस तरह से आप जो कस्टम कर सकते हैं। उसके बाद आप सिंखते है स्थे बारे में को अब स Census क्वूराने क विग दे के बारे में से पहले मैं आपको बता दू에 को बने कि इस week का ये कौन सा दिन है जैसे आप पूछते है ना कि इस महिने का कौन सा दिन है आज ये पहले हफ्ते का कौन सा दिन है सातमा दिन है आठमा या फिर पहला दूसरा इस तरह से तो मैं यहाँ पर टाइप करूँगा इकवल वीक डे याप बटन दबा के फंक्षन लिया उसके बास सिरेल नंबर में डेट सलघ करेंगे यहां पे यह कह रहा है कि वीक आपको कौन सा सचार करना रेंगेमं करना है तो मैं यहाँ पर संडे मान के चलता हमर्गोण संडे और संटे लिगक का पहला दिन driver होगा और दिये होगा Saturday, तो वो मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ, और बस इसको मैं यहाँ पे ले लूँगा, Tab button दबाखे, और break it close, और enter, तो यहाँ पी यह आ गया सात्मा दिन, अब यह सात्मा क्यों बता रहा है देखिए, जो संडे में चलता है, देखिए, संडे में हो गया, पहला तारीक तो आपका यह हो गया, और यह Saturday को पड़ा था, एक तारीक पहला मैना 2022 जो इस दिन Saturday था, तो कौन सा मतलब की दिन था यह, सात्मा दिन था यह, ठीक है, week का सात्मा दिन, तो यह यहाँ पे निकल के इस तरह से आ गया, इसको आप नीचे तक ड्रेक कर देंगे, तो बाकी सभी का निकल के यहाँ पे आ जाएगा, तो इस तरह से आप जो एक्सल के अंदर week number और week day function का यूज कर सकते हैं, इसको जब आप दो तीन बार revise करेंगे अपने आप, तो उसके बाद आप जो इसको समझ सकते हैं, और यहा by default starting from Sunday, ठीक है, पहला week जो है start होता है, वो Sunday से start होता है, ठीक है, Sunday से लेके Saturday तक पहला, तो इस तरह से आप जो एक्सल के अंदर week number और week day function का use कर सकते हैं, एक्सल से related और भी function के बारे में हम next वीडियो में सिखेंगे, फिलाल कि इस वीडियो में इतना ही, इसी तरह की और भी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहे हैं सब्जेट को और सिखते रहे हैं